हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो welcome to NR classes. NR classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस सेशन में हम लोग देखेंगे चैप्टर नंबर टू, इकाई अंक। ठीक है, यूनिट डिजिट का जितना भी क्वेश्चन है विपिन सर के MATHMASTIBOOK में आज हम लोग एक ही वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने साधारण ब्याज का पूरा एंटायर चैप्टर कवर कर लिया है। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से कंप्लीट साधारण ब्याज का वीडियो देख सकते हैं। और आज के सेशन में हम लोग कंप्लीट करेंगे चैप्टर नंबर टू, इकाई अंक, यानी कि यूनिट डिजिट। तो यूनिट डिजिट का चैप्टर जितना भी क्वेश्चन इसमें दिया गया है, जितना भी कॉन्सेप्ट है, इसमें हम लोगों ने एक एक चीज़, एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छी तरीके से समझाने का कोशिश किया हूँ। तो चलिए अब चलते हैं डायरेक्ट अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और देखते हैं कि चैप्टर नंबर टू क्या है, इसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है विपिन सर के MATHMASTIBOOK में। ठीक है, और यदि आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो NR CLASSES को subscribe kar lijiye, क्योंकि आने वाले दिनों में हम लोग विपिन सर के मैथमेटिक बुक्स में जितना भी चैप्टर्स है उसको पूरा का पूरा कवर करने वाले हैं। एक एक सवालों को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब हम लोग डायरेक्ट चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर।
ऑल राइट, तो अभी हम लोग आ चुके हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और आप लोग देख पा रहे हैं कि ये हम लोग का चैप्टर नंबर टू है, ठीक है, इकाई अंक या यूनिट डिजिट, ठीक है। और ये जो चैप्टर है हम लोग सॉल्व कर रहे हैं विपिन सर का MATHMASTIBOOK से, ठीक है। विपिन सर का मैथ्स मस्ती जो मैथमेटिक बुक्स है उसी से आज हम लोग इस चैप्टर को सॉल्व करेंगे। तो देखिए इस चैप्टर में कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं जो कि आप लोगों को बता देना ज़रूरी है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो चैप्टर है इकाई अंक, यहाँ पर कई सारी इंपॉर्टेंट बातों को लिखा गया है, राइट। सबसे पहले यही सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद जो भी चीज़ें इसमें छूटा हुआ है या फिर नहीं बताया गया है उन सारे बातों को भी आज हम लोग इसी में देखेंगे। तो देखिए इंट्रोडक्शन में क्या-क्या चीज़ें दिया गया है। इंट्रो, तो सबसे पहले जो यूनिट डिजिट या फिर इकाई अंक का चैप्टर होता है ये बहुत ही सिंपल चैप्टर है, लेकिन इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातों को ध्यान रखना है। यूनिट डिजिट का किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको याद रखना पड़ेगा कि ये बॉडमास रूल को फॉलो करता है, ठीक है, ये बॉडमास रूल को फॉलो करता है। आप इसी के हिसाब से यूनिट डिजिट या इकाई अंक जब आपसे निकालने के लिए पूछा जाए या फिर कहा जाए तब आप यही रूल को फॉलो करेंगे, ठीक है।
बॉडमास रूल को आपको फॉलो करना है। दूसरी बात, इकाई अंक हम लोगों को निकालना है। तो हम लोग जानते हैं कि मैथ में zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, यही दस अंक ही हम लोगों के पास है जिसका हम लोग सॉल्यूशन करते हैं, राइट। तो इसमें से कुछ कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे कि अगर ज़ीरो का पावर कुछ भी रहे, ठीक है, ज़ीरो का पावर मान लेते हैं कि हम लोग ए रखे हैं, ठीक है, तो ज़ीरो का पावर कुछ भी होता है तो रिजल्ट हम लोगों का ज़ीरो ही आता है। और ये जो रिजल्ट का मैं बात कर रहा हूँ ये इकाई अंक का बात कर रहा हूँ, ठीक है। ज़ीरो का पावर कुछ भी रहे, इकाई अंक हम लोग का क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा, ठीक है। इसका कहानी खत्म हो गया। अब वन का, तो वन का पावर भी अगर कुछ भी रहा, ठीक है, वन का पावर कुछ भी रहा तो इकाई अंक में हम लोगों का वन ही मिलता है। याद रखिएगा, वन का पावर अगर कुछ भी रहे तो हम लोगों का इकाई अंक क्या मिलता है, वन मिलता है। स्पेशल केसेस में, ठीक है, स्पेशल केसेस में आपको ये बात याद रखना है कि अगर किसी संख्या का पावर ज़ीरो रहा तो उसका हमेशा वन रिजल्ट आता है। किसी भी संख्या का अगर पावर ज़ीरो रहा तो ये हमेशा वन रिजल्ट देता है, राइट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए संख्या पाँच और छः का ये दो कंडीशन में क्या होगा। तो संख्या पाँच का अगर कोई भी पावर रहे तो उसका रिजल्ट हमेशा पाँच आता है, इकाई अंक, ठीक है, इकाई अंक में हमेशा पाँच ही आएगा। पाँच का पावर कुछ भी रहे उसका इकाई अंक क्या रहेगा, पाँच ही आएगा, याद रखिएगा। संख्या छः, इसका भी पावर अगर कुछ भी ले लिया जाए तो इकाई अंक हम लोगों का हमेशा छः ही आता है, ठीक है, याद रहेगा, इकाई अंक हमेशा छः आएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए संख्या चार के केस में, याद रखिए संख्या चार के केस में, ठीक है, और संख्या नौ के केस में, संख्या चार और संख्या नौ के केस में पावर या तो सम संख्या होगा यानी कि घात, या फिर विषम संख्या होगा, ठीक है, पावर या तो सम संख्या होगा या फिर विषम संख्या होगा। जब चार का पावर सम संख्या रहे तब वो हमेशा सिक्स आता है, ठीक है, इकाई अंक हमेशा सिक्स आता है, याद रखिएगा। और चार का घात या पावर जब भी विषम संख्या रहेगा तो वो हमेशा फोर रिजल्ट शो करेगा, ठीक है। अगर चार का घात कोई भी पावर रहे जो कि विषम संख्या में रहे तो उसका इकाई अंक हमेशा चार ही आता है, वही रिजल्ट शो करता है नाइन भी। अगर नौ का घात कोई सम संख्या रहे तो रिजल्ट हमेशा एक देता है, ठीक है, इकाई अंक में संख्या एक ही आता है। और नौ का घात अगर विषम संख्या रहे, नौ का पावर अगर कोई विषम संख्या रहे तो रिजल्ट हमेशा इकाई अंक में नाइन ही आता है, यानी कि नौ ही आता है। ये बातों को आप लोग याद रखिए, ठीक है। आगे जब हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो ये सारी चीज़ें हम लोगों का बहुत समय बचा कर देगा, तो याद रखिएगा ये सारी चीज़ें, ठीक है। क्या कहा कि चार का पावर अगर सम संख्या रहे तो इकाई अंक में छः आएगा, चार का पावर अगर विषम संख्या रहे तो इकाई अंक में चार आएगा, नौ का पावर अगर सम संख्या रहे तो इकाई अंक में एक आएगा और नौ का पावर अगर विषम संख्या रहे तो इकाई अंक में नौ आएगा, ठीक है। इतना दूर तक हो गया। अब हम लोग का क्या बचता है, दो, तीन, सात और आठ। तो दो, तीन, सात, आठ, इसका इस टेबल में कुछ व्याख्यान दिया गया है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं कि ये टेबल में क्या दिया रहा है। देखिए, इससे पहले, इस टेबल को समझने से पहले आपको एक बात ध्यान रखना है कि हम लोग जानते हैं कि इकाई अंक का कोई भी सवाल रहे वो एक्चुअली पावर में ही दिया हुआ रहता है। जैसे मान लेते हैं कि हम लोग दो का पावर अगर हम लोग इकहत्तर लेते हैं और हम लोग से पूछा जाए कि इसका इकाई अंक क्या आएगा, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे ना, इस पावर को सबसे पहले चार से भाग देंगे हमेशा, ठीक है। कोई भी पावर रहे किसी भी संख्या का, आप सबसे पहले चार से ही उसे भाग दीजिएगा। भागफल से हम लोगों का कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। भागफल से हम लोग का कोई भी मतलब नहीं होता है, हम लोगों का मतलब होता है शेष फल से, ठीक है। हम लोगों को किससे मतलब होता है, शेष फल से मतलब होता है। इकहत्तर को अगर चार से भाग दीजिएगा तो इसका भागफल कितना आ जाएगा, चार एकम चार, यहाँ हो गया तीन एक, चार सात अट्ठाईस, ठीक है, कितना बचा तीन। तो ये जो शेषफल तीन बचा इसी से हम लोगों का मतलब है, राइट। अब देखिए इस टेबल में क्या समझाया गया है, देखिए ध्यान से। अगर किसी का शेषफल एक बचता है, दो बचता है, तीन बचता है या फिर जीरो बचता है, ठीक है, किसी भी पावर को अगर हम लोग चार से भाग देंगे और उसका अगर शेषफल एक, दो, तीन या ज़ीरो बचता है तो वो क्या होता है, उस संख्या का पावर हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन में दिया गया किसी भी संख्या के घात को अगर हम लोग भाग देते हैं चार के साथ और हम लोगों का अगर शेषफल एक, दो, तीन और ज़ीरो बचता है तो जो हम लोगों का क्वेश्चन में दिया हुआ रहता है वो उसी का पावर हो जाता है। जैसे कि इसमें हम लोग क्या माने थे, दो का पावर इकहत्तर, ठीक है। जब हम लोग इस घात को चार से भाग दिए तो शेषफल हम लोग का क्या बचा, तीन। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ कि जो संख्या हम लोगों का था उस संख्या का क्या हो जाएगा, ये घात बन जाता है, यानी कि दो का पावर यहाँ हम लोग तीन लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप कहिएगा कि सर ये तो ज़ीरो है, ठीक है, तो किसी भी संख्या का अगर ज़ीरो करेंगे तो रिजल्ट हमेशा वन शो करना चाहिए, लेकिन ये इस तरह से नहीं होता है, ठीक है। ये शेषफल है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ट्रिक्स हैं और इसके कुछ लिमिटेशंस भी होते हैं।
अब देखिए, ये जो शेषफल ज़ीरो बचा, इसको आप घात चार मानिएगा, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा कि शेषफल अगर ज़ीरो रहे तो वो घात चार हो जाता है, बाद बाकी जितने भी संख्या हैं वो वही घात बन जाता है, ठीक है। वो बाद बाकी क्या होता है, उतना ही घात बन जाता है। यानी कि शेषफल एक रहा तो एक घात हो जाएगा, शेषफल दो रहा तो दो घात हो जाएगा, शेषफल तीन रहा तो तीन घात हो जाता है। लेकिन अगर शेषफल ज़ीरो रहा तो घात कितना होता है, घात होता है चार, राइट। तो देखिए यही चीज़ को यहाँ पर समझाया गया है। अगर संख्या दो तीन सात आठ बचे, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर बात किया गया था, तीन दो सात और आठ, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ गया, दो तीन सात आठ। अब अगर शेषफल एक दो तीन और ज़ीरो बचे, यही चीज़ यहाँ पर दिया गया, एक दो तीन और ज़ीरो बचे, तो वो क्या हो जाता है, घात के रूप में बदल जाता है, ठीक है। यानी कि दो का घात क्या हो गया यहाँ पर एक, दो का घात यहाँ क्या हो गया दो, दो का घात यहाँ पर हो गया तीन और दो का घात हो गया यहाँ पर चार, ठीक है। शेषफल तो ज़ीरो रहा लेकिन घात क्या हो जाता है चार। उसी प्रकार तीन का भी घात एक दो तीन चार और सात का भी पावर वन टू थ्री फोर और आठ का power one two three four, और इसका इकाई अंक यहाँ पर दिया गया है। दो का अगर पावर एक रहा तो इकाई अंक क्या आता है दो, दो का पावर अगर दो रहा तो इकाई अंक क्या आता है चार, दो का पावर अगर तीन रहा तो इकाई अंक आता है आठ, दो का पावर चार रहा तो इकाई अंक आता है छः, ठीक है। अब तीन का देखिए, तीन का अगर पावर एक रहा तो इकाई अंक आता है तीन, तीन का अगर पावर दो रहे तो इकाई अंक आता है नौ, तीन का अगर पावर तीन रहे तो इकाई अंक आता है सात और तीन का अगर पावर चार रहे तो इकाई अंक आता है एक, ठीक है। सात के केस में देखिए क्या होता है, ये संख्याएं पलट जाती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आएगा सात, देखिए सात से स्टार्ट करेंगे, एक को छोड़ देंगे और उल्टा डायरेक्शन में हम लोग वापस आ जाएंगे, ठीक है। सात यहाँ आ गया, फिर आता है नौ, फिर आता है तीन और यहाँ पर एक का एक ही रहता है। जब आठ रहेगा तो इसके केस में क्या हो जाता है, ये जो दो वाला पावर आता है ये उल्टा डायरेक्शन में हम लोग लिख सकते हैं। पहले आ जाएगा आठ, फिर आएगा चार, फिर आएगा दो, फिर आता है छः, ठीक है। तो ये जो पावर लास्ट में चार बचता है वो सेम ही रहता है। बाद बाकी हम लोग क्या करते हैं, सात के लिए तीन का उल्टा लिख सकते हैं और आठ के लिए दो का उल्टा डायरेक्शन में लिख सकते हैं। यही इकाई अंक में शेष बचता है। बस इतना ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है और आपका यूनिट डिजिट का चैप्टर पूरा यहीं पर समाप्त हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहला क्या बताया मैंने, बॉडमास रूल को आपको फॉलो करना है। यूनिट डिजिट का कोई भी क्वेश्चन रहे आप बॉडमास रूल का फॉलो कीजिए। दूसरी बात, यहाँ पर कुछ सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जैसे ज़ीरो का पावर कुछ भी रहे तो इकाई अंक हमेशा ज़ीरो ही आता है, वन का पावर कुछ भी रहे तो इकाई अंक हमेशा वन आता है, पाँच का पावर कुछ भी रहे तो इकाई अंक पाँच ही आता है, छः का पावर कुछ भी रहे तो इकाई अंक छः आता है।
और ये स्पेशल केस है, किसी भी संख्या का पावर ज़ीरो रहे तो इकाई अंक वन आता है, ठीक है। जब संख्या चार और नौ रहेगी तब संख्या का घात अगर सम संख्या में रहे तो इकाई अंक छः आएगा। चार का अगर घात विषम संख्या में रहे तो इकाई अंक चार आएगा। नौ के केस में अगर नौ का घात कोई सम संख्या हो तो इकाई अंक एक आएगा। अगर नौ का घात कोई विषम संख्या हो तो इकाई अंक नौ आएगा, ठीक है। और किसी भी पावर को सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, पावर को या फिर घात को सबसे पहले चार से भाग देंगे। भागफल से हम लोगों का कोई मतलब नहीं है, मतलब होता है हम लोगों का शेषफल से, और यही शेषफल उस पर्टिकुलर संख्या का क्या हो जाता है, घात बन जाता है। जब शेषफल ज़ीरो बचे तो हम लोगों को समझ लेना चाहिए कि वो संख्या का घात क्या है, चार है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चंस पे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि विपिन सर का जो MATH MASTI BOOK है इसमें किस टाइप का क्वेश्चंस दिया गया है, और एक एक करके सारे क्वेश्चंस को, ठीक है, इस चैप्टर में जितना भी क्वेश्चंस दिया गया चैप्टर नंबर टू पे, सारे क्वेश्चंस को हम लोग इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक बने रहिए, ठीक है। अगर आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है। इसमें दिया गया हर एक क्वेश्चंस को आप मेरे साथ सॉल्व करने का कोशिश कीजिए और देखिए कि आप कितना तेज बना पाते हैं, राइट। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन की ओर। यह है हम लोग का पहला नंबर का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन। इसमें देखिए क्या दिया गया है, चौदह गुना अठारह गुना पच्चीस गुना सत्रह में इकाई का अंक क्या होगा, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि पाँच को अगर हम लोग किसी सम संख्या के साथ गुना करेंगे तो इकाई अंक में ज़ीरो आता है। चूंकि यहाँ पर गुना का सिंबल दिया गया है तो हम लोग गुना ही करते हैं, और ज़ीरो को किसी भी संख्या के साथ आगे गुना करेंगे तो हम लोग का रिजल्ट इकाई अंक में ज़ीरो ही आएगा। इस कारण से हम लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी शून्य, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आया। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number two. Question number two में देखिए क्या दिया गया है, सत्रह गुना अट्ठाईस गुना छियानवे गुना इक्यानवे में इकाई का अंक क्या होगा। इसमें हम लोग को इकाई का अंक निकालना है। तो देखिए सत्रह को हम लोग सिर्फ सात लेंगे क्योंकि इसका इकाई अंक ये है सात, ठीक है। हमेशा कोई भी संख्या रहे, इकाई अंक का अगर सवाल हो तो आपको इकाई अंक से ही मतलब रखना है, ठीक है। तो सात आठ कितना होता है, छप्पन, ठीक है। छः और छः कितना होता है, छत्तीस, तो छः ही बचा, छः एकम छः, तो रिजल्ट हम लोग का क्या आया, इकाई अंक में छः आया। तो ऑप्शन नंबर बी हम लोग का यहाँ पर सही हो जाएगा। समझ में आ रहा है आप लोग को सारा सॉल्यूशन? अगर समझ में आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर कीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो NR CLASSES को subscribe भी कर लीजिए, क्योंकि हम लोग विपिन सर के एक पूरा मैथमेटिक बुक को सॉल्व करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें देखिए क्या दिया गया है, थर्टी नाइन का पावर क्या दिया गया है, फोर्टी फाइव का इकाई अंक क्या होगा। तो जस्ट अभी हम लोगों ने पढ़ा कि अगर नौ का घात कोई विषम संख्या हो, ठीक है, नौ का घात अगर कोई विषम संख्या हो तो इकाई अंक हमेशा नौ ही आता है। और यहाँ पर घात को अगर ध्यान से देखिएगा तो ये विषम संख्या है, नौ का घात विषम संख्या होने पर इकाई अंक हमेशा नौ ही रिजल्ट शो करेगा। तो इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए नाइन। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग next question, question number four. इसमें देखिए क्या दिया गया है, चौदह का पावर ट्वेंटी थ्री गुना अठारह का पावर सोलह में इकाई का अंक क्या होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, चार, और चार का पावर ये क्या है, विषम संख्या है। अगर चार का पावर विषम संख्या है तो जस्ट अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि चार का पावर विषम संख्या होने पर इकाई का अंक क्या होता है, तो वो चार ही आता है। तो यहाँ से हम लोग का आ गया चार गुना, यहाँ पर आठ का पावर क्या है, सोलह। ठीक है, आठ का पावर यहाँ पर क्या दिया गया है, सोलह। तो इस घात को सबसे पहले आप चार से भाग दीजिए तो कितना हो जाएगा, चार बार में यह सोलह। शेषफल क्या होता है, जीरो। भागफल से हम लोगों का कोई मतलब नहीं, मतलब होता है शेषफल से। ठीक है, मतलब होता है शेषफल से। अगर शेषफल जीरो बचता है यानी कि क्या आ जाता है, घात चार होता है, यानी कि आठ का पावर चार है यहाँ पर। और आठ का पावर अगर चार को देखिएगा तो इकाई अंक क्या आएगा, तो इकाई अंक हम लोग का आता है छः। ठीक है, इकाई अंक क्या आता है, छः। अब बताइए चार गुना छः क्या हो जाएगा, चार गुना छः हो जाएगा चौबीस, यानी कि इकाई का अंक में चार आया। तो इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, option number C four, right. चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग next question, question number five. Question number five में देखिए क्या दिया गया है, थर्टी सेवन का पावर थर्टीन गुना पंद्रह का पावर ग्यारह गुना उन्नीस का पावर तेईस। तो अभी हम लोगों ने देखा कि नौ का पावर अगर विषम संख्या हो तो इकाई के अंक में क्या आएगा, नौ के पावर अगर विषम संख्या हो तो इकाई अंक हमेशा नौ ही आता है, तो यहाँ पर हो जाएगा नौ। ठीक है, और पाँच का घात अगर कुछ भी रहे तो हम लोग जानते हैं कि इकाई का अंक में हमेशा पाँच ही आता है। ठीक है, इतना दूर तक क्लियर है। अब देखिए सात का पावर तेरह, यहाँ पर क्या दिया गया है, सात का पावर तेरह। तो हम लोग क्या करेंगे, इस घात को सबसे पहले चार के साथ भाग देंगे। तो तेरह को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो हम लोग का शेषफल कितना बचेगा, तो हम लोगों का शेषफल बचेगा एक। ठीक है, चार तीन बारह, शेषफल बचा एक, यानी कि सात का पावर यहाँ पर हो जाएगा वन। सात का पावर अगर हम लोग यहाँ पर वन करेंगे तो हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा, सात ही आएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, सात गुना पाँच गुना नौ। अब देखिए पाँच को अगर आप किसी भी विषम संख्या के साथ गुना करते हैं, पाँच का गुना अगर विषम संख्या के साथ हुआ, ऑड नंबर के साथ हुआ, तो इकाई अंक हमेशा पाँच ही आएगा। ये बात को आप इंपॉर्टेंट नोट की तरह नोट करके रख सकते हैं। पाँच का अगर हम लोग गुना किसी ऑड संख्या के साथ करेंगे यानी कि विषम संख्या के साथ करेंगे तो इकाई अंक हमेशा पाँच ही आता है। और अगर हम लोग पाँच का गुना किसी इवन नंबर के साथ करेंगे या फिर सम संख्या के साथ करेंगे तो इकाई का अंक क्या आएगा? ज़ीरो आएगा। तो इस प्रकार से हम लोगों का पाँच नंबर का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पाँच। ठीक है, इसमें इकाई अंक क्या हो जाएगा? पाँच। राइट। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग next question, question number six. Question number six में देखिए क्या पूछा गया है कि चौंसठ का पावर बत्तीस प्लस सैंतीस का पावर इकतीस प्लस पंद्रह का पावर तेरह में इकाई का अंक क्या होगा। ठीक है, इसमें इकाई का अंक हम लोगों से पूछा गया है। तो ये देखिए यहाँ पर क्या है? चार, और इसका घात क्या है? एक सम संख्या है। तो इसका इकाई अंक क्या बचेगा? तो इसका इकाई अंक में आएगा सिक्स। ठीक है, प्लस यहाँ पर क्या है? सात, सात का पावर इकतीस, तो सात का पावर इकतीस, इस इकतीस को हम लोग चार से भाग देंगे। ठीक है, यहाँ आ जाएगा थर्टी वन। तो कितना बार में चला जाएगा? चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि बचा शेष फल तीन। और सात का पावर तीन करेंगे तो हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा? इकाई का अंक हम लोग का तीन ही आएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा? तीन प्लस पाँच का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक क्या आता है? तो इकाई का अंक हम लोग का आएगा पाँच। अब इन तीनों को क्या करना है? जोड़ना है। ठीक है, तो छः तीन नौ, नौ और पाँच कितना हो गया? चौदह। ठीक है, कितना हो गया? चौदह। तो इकाई का अंक हम लोग का क्या बचा? चार। ऑप्शन नंबर ए हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा, राइट। चलिए बढ़ते हैं हम लोग next question, question number seven. बत्तीस का पावर तेईस प्लस अड़तीस का पावर अठारह प्लस सोलह का पावर चौदह में इकाई का अंक क्या होगा? तो देखिए दो का पावर यहाँ कितना है? तेईस। अगर हम लोग तेईस को चार से भाग देंगे तो कितना शेषफल बचेगा? तीन। तो दो का पावर तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा? इकाई का अंक हम लोग का आठ आएगा। प्लस आठ का पावर यहाँ कितना है? अठारह। इसको अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल कितना बचेगा? बचेगा दो। आठ का पावर दो करेंगे तो कितना इकाई का अंक बचेगा? इकाई का अंक बचेगा चार। ठीक है, प्लस यहाँ पर है छः, छः का पावर कुछ भी रहे तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि ये इकाई का अंक छः ही बचता है। ठीक है, अब इन तीनों को क्या करना है? जोड़ना है। तो जोड़ दीजिए, आठ चार बारह। ठीक है, बारह और छः कितना होता है? अठारह। अठारह मतलब इकाई का अंक हम लोग का क्या बच गया? आठ। ठीक है, तो हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा? Option number C eight, right. समझ में आ रहा है? चलिए बढ़ते हम लोग next question, question number eight. Question number eight में देखिए क्या दिया गया है, पचपन का पावर सोलह माइनस इक्कीस का पावर पंद्रह में इकाई का अंक क्या होगा? तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि पाँच का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक क्या बचेगा? पाँच ही हम लोग का बचता है। माइनस एक का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हमेशा एक ही आता है। तो अब बताइए पाँच माइनस एक बराबर कितना हो जाएगा? चार। ऑप्शन नंबर डी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। करेक्ट है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें देखिए क्या दिया गया है, अड़सठ का पावर चौदह और उनतीस का पावर इकतीस, ठीक है। तो यहाँ नौ का पावर क्या है, एक विषम संख्या है, तो इकाई का अंक क्या बचेगा, नौ ही बचेगा। अब देखिए आठ का पावर क्या है, चौदह, ठीक है। अगर इस चौदह को हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल हम लोग का क्या बचता है, दो, यानी कि आठ का पावर क्या हो गया, दो। तो आठ का पावर दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, चौंसठ, यानी कि इकाई का अंक क्या आ गया, चार। अब देखिए इसको घटाएंगे तो हम लोग का आंसर क्या आ जाएगा, माइनस फाइव, ठीक है। तो जब भी आपका ऋणात्मक मान आए, जब भी आपका इकाई का अंक ऋणात्मक मान आए, तब आप क्या कीजिएगा, उस संख्या को 10 से घटा दीजिएगा। उस संख्या को क्या कीजिएगा, 10 से घटा दीजिएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा 10 माइनस फाइव, यानी कि रिजल्ट हम लोग का क्या आया, फाइव, ये प्लस में हम लोग का पॉजिटिव में आ गया, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। समझ में आया? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट नोट है, आप इसे नोट डाउन करके रख लीजिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें देखिए क्या दिया गया है, चौदह का पावर तेरह प्लस अठारह का पावर इक्कीस माइनस नौ का पावर बारह, ठीक है। तो देखिए इसको हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो चौदह का पावर तेरह यानी कि चार का पावर अगर देखा जाए तो ये एक सम संख्या नहीं है, ये एक विषम संख्या है। तो यहाँ पर हम लोग का क्या आ जाएगा, इकाई का अंक चार ही आएगा। फिर क्या दिया गया है, प्लस का सिंबल है तो प्लस कर देंगे। आठ का पावर क्या है, इक्कीस, यानी कि इस इक्कीस को अगर हम लोग इस घात को अगर चार से भाग देंगे तो शेषफल हम लोग का आएगा एक। तो आठ का पावर एक यानी कि इकाई का अंक क्या आ गया, आठ ही आया। माइनस नौ का पावर यहाँ पर अगर देखेंगे तो क्या है, एक सम संख्या है। तो नौ का पावर अगर सम संख्या आए तो रिजल्ट हम लोग का क्या आता है, रिजल्ट हम लोग का आता है वन, यानी कि इकाई का अंक आता है वन, ठीक है। रिजल्ट का मतलब यहाँ पर मैं बता रहा था इकाई का अंक। अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, आठ चार बारह माइनस एक यानी कि आएगा ग्यारह, और ग्यारह इसका इकाई अंक क्या है, एक। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर हम लोग का सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट आगे के क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें देखिए क्या दिया गया है, सात का पावर इकहत्तर, छः का पावर तिरसठ और तीन का पावर पैंसठ के गुणनफल में इकाई का अंक कितना होगा, ये हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो देखिए क्या दिया गया है, सात का पावर इकहत्तर, तो इस पावर को हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले चार से भाग देंगे, ठीक है। तो इसका शेषफल कितना बचेगा, इसका शेषफल तीन बचेगा। देखिए चार एकम चार, तीन एक, चार सत्ते अट्ठाईस, शेषफल कितना बचा? तीन, ठीक है। तो सात का पावर अगर हम लोग तीन करेंगे तो इकाई का अंक हम लोग का क्या आता है? तीन आता है, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्या है? छः का पावर तिरसठ दिया गया है। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि छः का पावर अगर कुछ भी रहे तो हमेशा इकाई का अंक क्या आता है? छः ही आता है। और यहाँ पर दिया गया है तीन का पावर पैंसठ, तो तीन का पावर पैंसठ को क्या कीजिए, सबसे पहले पैंसठ को यानी कि घात को चार से भाग दीजिए, तो इसका कितना आ जाएगा शेषफल, इसका शेषफल वन आना चाहिए, ठीक है। यहाँ से चला गया चार, पच्चीस, चार छः चौबीस, एक, ठीक है। शेषफल कितना आ गया? एक, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि तीन का पावर वन, इसका इकाई अंक क्या आएगा? तीन ही आएगा, ठीक है। अब हम लोग का क्या करना है, इन तीनों को गुना करना है। तो तीन का पावर एक में हम लोग का इकाई का अंक तीन आया था। अब इन तीनों को क्या करना है, गुना करना है। तो तीन छः अठारह, तो यहाँ पर आ गया अठारह का आठ इकाई अंक गुना तीन, तीन आठ चौबीस, यानी कि इकाई अंक अगर देखा जाए तो आ रहा है चार। तो ऑप्शन नंबर डी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा, राइट। कैलकुलेशन समझ में आया, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कैसे क्या कर रहे हैं। अगर समझ में आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें देखिए क्या दिया गया है, तीन का पावर अट्ठाईस गुना ग्यारह का पावर बयालीस गुना सात का पावर पैंतीस। इसमें देखिए इसके गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा, तो तीन का पावर अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल हम लोग के क्या बचेगा, जीरो बचेगा, यानी कि तीन का पावर हम लोग चार करेंगे। तो तीन का पावर चार करने से हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा, इकाई का अंक आएगा एक, ठीक है, गुना ग्यारह है यहाँ पर, यानी कि हम लोग क्या देखेंगे, इकाई का अंक, ठीक है। तो एक का पावर बयालीस, और हम लोग जानते हैं कि एक का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हमेशा एक ही आता है, गुना सात का पावर पैंतीस, इस घात को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा शेषफल, शेषफल हम लोग का आएगा तीन, और सात का पावर अगर तीन करेंगे तो इकाई का अंक हम लोग का क्या आता है, तीन। अब इन तीनों को अगर हम लोग गुना करते हैं तो इकाई अंक हमेशा हम लोग का क्या आ रहा है, तीन आ रहा है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, राइट। अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। थर्टीन पे देखिए क्या दिया गया है, 122 का घात 173 में इकाई का अंक क्या होगा। तो घबराने की बिल्कुल भी कोई बात नहीं है। 122 का घात कितना दिया गया है, 173, ठीक है। हम लोगों को मतलब है इकाई अंक से, तो 122 से इकाई अंक हम लोग का क्या आएगा, इकाई अंक आएगा दो। अब दो का पावर 173 कर दीजिए, इसका इकाई अंक निकालिए, अब तो आसानी से निकल जाएगा। इस घात को क्या करेंगे हम लोग, चार से भाग दे देंगे, ठीक है। एक सौ तिहत्तर को चार से भाग दीजिए, चार चार सोलह, एक तीन, चार तीन बारह, यानी कि आया वन, ठीक है। तो दो का पावर वन करेंगे तो इकाई अंक क्या आएगा, दो। तो यही तो हम लोग का आंसर हो गया, कितना, ऑप्शन नंबर ए दो, राइट। चलिए बढ़ते हैं हम लोग next question, question number fourteen. इसमें देखिए क्या दिया गया है, संख्या 22 का पावर 23 का इकाई अंक होगा, ठीक है। तो 22 को हम लोग 22 लेकर नहीं करेंगे, हम लोग करेंगे 2 का पावर 23, दो का पावर तेईस। चार से भाग देंगे तेईस को तो शेषफल हम लोग का कितना आएगा? तीन, यानी कि दो का पावर हो गया तीन। दो का पावर तीन हम लोग का जानते हैं कितना होता है इकाई का अंक? आठ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, फिफ्टीन में क्या दिया गया है? 124 का पावर तीन सौ बहत्तर प्लस 124 का पावर तीन सौ तिहत्तर के योग में इकाई का अंक। तो बताइए, अभी हम लोगों ने पढ़ा कि चार का पावर अगर कोई सम संख्या हो तो क्या होता है? रिजल्ट हमेशा छः देता है, इकाई का अंक हमेशा क्या आएगा? सिक्स आएगा। और यहाँ पर देखिए चार का पावर एक विषम संख्या है तो इकाई का अंक हम लोग का क्या आएगा? चार आएगा। यानी कि यहाँ पर क्या करना है और जोड़ करना है, ठीक है, एडिशन करना है, जोड़। तो छः और चार कितना हो जाता है? दस, और दस को अगर देखेंगे तो इकाई का अंक क्या है? जीरो है। तो इस प्रकार से हम लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी जीरो। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सत्ताईस गुना एक सौ पच्चीस गुना आठ सौ तिरसठ गुना नौ सौ इक्कीस गुना सात सौ उनसाठ में इकाई का अंक। अब बताइए, यहाँ पर देखिए, तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि अगर संख्या पाँच को किसी विषम संख्या के साथ गुना करेंगे तो हमेशा इकाई का अंक क्या आता है? पाँच ही आता है, ठीक है। और विषम संख्या को, ठीक है, ऑड नंबर को अगर ऑड नंबर के साथ गुना किया जाता है तो हमेशा ऑड नंबर ही आता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। और भी कई सारी चीज़ें मैं बता देता हूँ कि ऑड संख्या को अगर किसी इवन संख्या के साथ यानी कि सम संख्या को विषम संख्या के साथ गुना किया जाए तो रिजल्ट हमेशा क्या आता है? एक इवन नंबर आता है, यानी कि एक सम संख्या आएगा, ठीक है। सम संख्या को अगर विषम संख्या के साथ गुना किया जाए तो वो सम संख्या ही आता है, और सम संख्या को अगर किसी सम संख्या के साथ ही गुना किया जाए तो रिजल्ट हमेशा क्या आता है? सम संख्या ही आता है। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, राइट। तो देखिए यहाँ पर क्या है, सात है, ये भी विषम संख्या, ये तो पाँच है ही, इसको छोड़ दीजिए, ये भी विषम संख्या, ये भी विषम संख्या और ये भी विषम संख्या है। तो विषम संख्या का गुना क्या आएगा, हमेशा विषम संख्या आता है। और पाँच को अगर हम लोग विषम संख्या के साथ गुना करेंगे तो इकाई का अंक क्या आएगा, पाँच आएगा। तो हम लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी फाइव, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग आगे। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन में देखिए क्या दिया गया है, दो सौ पचहत्तर गुना आठ सौ उनहत्तर गुना दो सौ सत्रह गुना पाँच सौ अड़तालीस में इकाई का अंक होगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ करना ही नहीं है, यहाँ पर देखिए क्या है पाँच और यहाँ पर क्या है एक सम संख्या है। तो पाँच को अगर हम लोग किसी सम संख्या के साथ गुना करेंगे तो हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा, ज़ीरो। और ज़ीरो को अगर हम लोग आगे किसी भी संख्या के साथ गुना करेंगे तो इकाई अंक हम लोग का क्या आएगा, ज़ीरो। इस कारण से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, याद रहेगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह में देखिए क्या दिया गया है, सात का पावर आठ सौ बासठ में इकाई का अंक। यहाँ पे इकाई अंक क्या है? चार। चार का घात क्या है? एक सम संख्या है। चार का घात अगर कोई सम संख्या हो तो रिजल्ट हम लोग का क्या आता है? इकाई का अंक में हम लोग का आएगा छः। ठीक है, तो इस कारण से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19। 19 में देखिए क्या दिया गया है, 18 का पावर 12 गुना 19 का पावर 13 गुना 20 का पावर 14 गुना 21 का पावर 15। तो यहाँ पर 20 का पावर का अगर नोटिस कीजिएगा तो यहाँ पर इकाई अंक क्या है? ज़ीरो। और ज़ीरो का पावर अगर कुछ भी रहे तो हम लोग का रिजल्ट क्या आता है? ज़ीरो। और यहाँ पर अगर नोटिस कीजिएगा तो सब में क्या करना है? गुना करना है। तो ज़ीरो को अगर किसी भी संख्या के साथ गुना करेंगे तो रिजल्ट हम लोग का क्या आएगा? इकाई का अंक में हम लोग का रिजल्ट आएगा ज़ीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे के क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इसमें देखिए क्या दिया गया है, 42 का पावर 7 गुना 43 का पावर 8 गुना 44 का पावर 9 में इकाई का अंक होगा। तो देखिए इसको हम लोग थोड़ा सा लेंदी करके बनाते हैं, लेकिन ये तो है बहुत आसान क्वेश्चन, आराम से इसे आप सॉल्व कर सकते हैं। इसको लिख सकते हैं हम लोग क्या, दो का पावर सात, तीन का पावर आठ और चार का पावर नौ। ठीक है, दो का पावर सात गुना तीन का पावर आठ गुना चार का पावर क्या हो जाएगा हम लोग का नौ। और इसमें हम लोगों को इकाई का अंक निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ये जो पावर है उसको हम लोग चार से भाग देते हैं। तो सात को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो हम लोग का क्या रिमाइंडर बचेगा, शेषफल बचेगा तीन, और दो का घात ये तीन हो जाएगा तो कितना आएगा आठ। ठीक है, गुना इस आठ को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो हम लोग का शेषफल क्या बचेगा ज़ीरो, यानी कि पावर में हम लोग लिख सकते हैं चार। तो तीन का अगर पावर हम लोग चार करेंगे तो क्या आ जाएगा हम लोग का, हम लोग का आएगा वन। ठीक है, हम लोग का क्या आ जाएगा वन गुना इस नौ को अगर हम लोग चार के साथ भाग देंगे तो हम लोग का शेषफल क्या आएगा, शेषफल आएगा हम लोग का एक। तो चार का पावर एक हो गया यहाँ पर, तो चार का पावर एक हम लोग का क्या आ जाएगा चार। अब इन तीनों को गुना कर दीजिएगा कितना आ जाएगा बत्तीस, यानी कि इकाई का अंक को अगर आप देखिएगा तो कितना आया दो, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हम लोग next question, question number twenty one. इसमें देखिए क्या दिया गया है, टू सेवन एट नाइन का power thirteen plus five two three one का पावर एट में इकाई का अंक होगा। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिएगा तो हो जा रहा है नौ का पावर तेरह, नौ का पावर ये एक विषम संख्या है, तो नौ का पावर अगर विषम संख्या होगा तो कितना आता है इकाई का अंक, तो इकाई का अंक आएगा नौ प्लस यहाँ पर एक का पावर क्या आ रहा है आठ, तो एक का पावर अगर कुछ भी रहे तो हम लोग जानते हैं कि इकाई का अंक क्या आता है, एक ही आता है। तो इस कारण से ये कितना हो जाएगा, अब ये हो जा रहा है दस, और दस को अगर आप ध्यान से देखिएगा तो इसका इकाई अंक क्या है ज़ीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू पे देखिए क्या दिया गया है, 532 का पावर कितना दिया गया है? 17, 843 का पावर कितना दिया गया है? 12 और 217 का पावर कितना दिया गया है? 13। अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा तो कुछ इस तरह से दिया गया है, दो का पावर सत्रह गुना तीन का पावर बारह गुना सत्रह का पावर यानी कि सात का पावर हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं तेरह, ठीक है। ये हम लोग लिख सकते हैं क्योंकि हम लोगों को इकाई का अंक निकालना है ना। तो सत्रह को क्या कीजिए, चार से भाग दे दीजिए। सत्रह को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल हम लोग का क्या आएगा, एक, ठीक है। दो का पावर एक यानी कि इकाई का अंक आया दो गुना इस बारह को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल आएगा ज़ीरो यानी कि इसका पावर क्या हो जाएगा चार। तीन का पावर अगर हम लोग चार करेंगे तो हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा, हम लोगों का इकाई का अंक आएगा एक, ठीक है। गुना इस तेरह को क्या कीजिए, अब चार से भाग दे दीजिए। तो तेरह को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल आएगा एक और सात का पावर क्या हो गया वन यानी कि ये कितना आ जाएगा सात। अब इन तीनों को अगर गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा चौदह यानी कि इकाई का अंक हम लोग का क्या आ गया चार, इकाई का अंक हम लोग का क्या आ गया चार। ऑप्शन नंबर डी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग next question, question number twenty three. इसमें देखिए क्या दिया गया है, सात सौ इकसठ का पावर बारह माइनस अंठावन का पावर सात में इकाई का अंक होगा। यानी कि देखा जाए तो एक का पावर यहाँ पर बारह दिया गया है और आठ का पावर यहाँ क्या दिया गया है सात। तो एक का पावर कुछ भी रहे इकाई का अंक हमेशा एक ही आएगा। माइनस आठ का पावर यहाँ पर दिया गया है सात, सात को अगर चार से भाग दीजिएगा तो शेषफल आएगा तीन और आठ का पावर यहाँ हो गया तीन, तो आठ का पावर अगर हम लोग तीन करेंगे तो इकाई का अंक क्या आएगा, इकाई का अंक आएगा हम लोगों का दो, यानी कि एक में से अगर हम लोग दो घटाएंगे तो हम लोग का नेगेटिव आंसर आ रहा है यानी कि माइनस वन। और जब हम लोगों का नेगेटिव आंसर आता है तब हम लोग उसे क्या करते हैं, दस से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं और इस प्रकार से हम लोग का पॉजिटिव आंसर क्या आया नाइन। ऑप्शन नंबर बी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। इसमें देखिए क्या दिया गया है, आठ सौ सत्तर का पावर पंद्रह, दो सौ सत्रह का पावर दस। यहाँ पर अगर देखा जाए तो ज़ीरो का पावर पंद्रह और ज़ीरो का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हम लोग का क्या आता है, ज़ीरो ही आता है। माइनस यहाँ पर अगर देखा जाए तो दिया गया है सात का पावर दस, सात का पावर दस, इस दस को क्या कीजिए चार के साथ भाग दे दीजिए, शेषफल कितना आएगा दो, यानी कि सात का पावर हो गया दो, सात का घात कितना हो गया दो। इसका इकाई अंक देखिएगा तो कितना आएगा, सात का पावर करते हैं फोर्टी नाइन, इकाई का अंक आया नौ, राइट। तो ज़ीरो में नाइन घटाएंगे तो रिजल्ट हम लोग का नेगेटिव आ रहा है यानी कि माइनस नाइन। तो रिजल्ट जब आपका नेगेटिव आता है तब आप क्या करते हैं, दस से इसे सब्ट्रैक्ट कर देते हैं यानी कि आ गया वन। तो इस प्रकार हम लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वन, ठीक है। अब आते हैं हम लोग next question, question number twenty five. Twenty five में दिया गया, देखिए क्या दिया गया है, तीन सौ छियालीस का पावर दो, उसका पावर सात में इकाई का अंक। और हम लोग जानते हैं कि छः का पावर कुछ भी रहे तो हम लोग का रिजल्ट या फिर इकाई का अंक क्या आता है, छः ही आता है, ठीक है। तो इस कारण से इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स। देखिए इसको मैं और सॉल्व करके दिखा देता हूँ। तीन सौ छियालीस का पावर क्या दिया गया है? दो, और इसका पावर क्या दिया गया है? सात। जब पावर का भी पावर दिया रहे तो वो क्या हो जाता है? आपस में गुना हो जाता है, यानी कि इसे हम लोग कुछ इस तरह से लिख सकते हैं का पावर चौदह, ठीक है। अब छः का पावर क्या आ गया? चौदह, और छः का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हमेशा छः ही आता है, राइट। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26। इसमें देखिए क्या दिया गया है, 378 into two hundred thirty six into four hundred fifty nine into three hundred twelve के गुणनफल में इकाई का अंक बताना है। तो यहाँ पर आठ गुना छः कितना हो जाएगा? आठ गुना छः हो जाएगा हम लोग का अड़तालीस, यानी कि इकाई का अंक फिर हम लोग का आठ बचा। अब आठ गुना नौ हम लोग का कितना हो जाएगा? बहत्तर, यानी कि इकाई का अंक हम लोग का दो बचा। और दो गुना दो कितना हो जाएगा? चार, यानी कि इकाई का हम लोग का अंक क्या हो गया? चार। ऑप्शन नंबर डी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। 27 में देखिए क्या दिया गया है, थ्री का पावर 99 माइनस थ्री का पावर 50 में इकाई का स्थान का अंक है, ठीक है। तो देखिए इसको हम लोग किस तरह से सॉल्व कर रहे हैं, तीन का पावर निन्यानवे माइनस तीन का पावर पचास, ठीक है। निन्यानवे को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो शेषफल हम लोग का क्या आएगा, तो इसका हम लोग का शेषफल आएगा थ्री, ठीक है। इसका शेषफल हम लोग का कितना आएगा? तीन। कैसे आया देखिए, निन्यानवे को अगर आप चार से भाग दीजिएगा तो चार दूनी आठ, यहाँ पर बचा एक, उन्नीस, चार चार सोलह, यानी कि शेषफल आ गया तीन, ठीक है। डायरेक्ट मैंने कर दिया था तीन, यानी कि तीन का पावर तीन हो गया। तो इसका इकाई का अंक क्या आया, तीन का पावर तीन में इकाई का अंक आता है सात, ठीक है। इसका इकाई का अंक कितना आ गया? सात, माइनस इस पचास को क्या कीजिए, अब चार से भाग दीजिए, तो पचास को अगर हम लोग चार से भाग देंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा, हम लोगों का शेषफल आएगा दो, ठीक है। शेषफल हम लोग का क्या आ गया? दो। अब हम लोग क्या करेंगे, थ्री का स्क्वायर कर देंगे, तो थ्री का स्क्वायर कितना आता है? नाइन। अब देखिए यहाँ पर नेगेटिव आंसर आया, नेगेटिव कितना? दो। और हम लोग जानते हैं कि जब हम लोगों का नेगेटिव आंसर आता है तब हम लोग उसे दस से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, दस से घटा देते हैं, यानी कि अब हम लोग का रिजल्ट क्या आया? एट। इस कारण से हम लोग का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी एट, ठीक है। I hope so आपको ये सारा कैलकुलेशन समझ में आ रहा है। अगर आपको ये सारा कैलकुलेशन समझ में आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और हमारे चैनल पर न्यू है तो NR CLASSES को subscribe कर लीजिए, राइट, क्योंकि विपिन सर का मैथ का सारा का सारा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। तो बढ़ते हैं अब हम लोग आगे।
ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का क्वेश्चन नंबर 28। इसमें देखिए क्या दिया गया है, 6374 का पावर सत्रह सौ तिरानवे गुना 625 का पावर 317 गुना 314 का पावर चार सौ इक्यानवे। तो इसको हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे और यहाँ पर हम लोग को फाइंड आउट करना है का इकाई अंक है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग को इकाई अंक निकालना है, तो इसको हम लोग डायरेक्ट इस तरह से लिख सकते हैं कि चार का पावर सत्रह सौ तिरानवे, यहाँ लिख सकते हैं हम लोग पाँच का पावर तीन सौ सत्रह और यहाँ हम लोग लिख सकते हैं चार का पावर चार सौ इक्यानवे, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि चार का अगर कोई घात विषम संख्या में रहे तो इकाई का अंक हम लोग का क्या आता है, चार।
गुना यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि पाँच का घात कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हम लोगों का पाँच ही आता है, और यहाँ पर भी वही चीज़ दिया गया है, चार का घात दिया गया है एक विषम संख्या, यानी कि यहाँ पर आएगा इकाई का अंक चार। अब बताइए चार गुना पाँच कितना होता है? होता है बीस, यानी कि इकाई का अंक को देखिएगा तो क्या है? जीरो। और जीरो को अगर किसी भी और संख्या के साथ हम लोग गुना करेंगे तो इकाई का अंक हम लोग का जीरो ही आएगा। इस कारण से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, राइट। चलिए बढ़ते हैं हम लोग next question, question number twenty nine. इसमें देखिए क्या दिया गया है, योग ग्यारह का पावर एक प्लस बारह का पावर दो प्लस तेरह का पावर तीन प्लस चौदह का पावर चार प्लस पंद्रह का पावर पाँच प्लस सोलह का पावर छः का इकाई अंक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक का पावर एक, दो का पावर दो, तीन का पावर तीन, चार का पावर चार, पाँच का पावर पाँच और छः का पावर छः। तो देखिए छः का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हम लोग का छः ही आता है, प्लस पाँच का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हम लोग का पाँच ही आता है, प्लस चार का पावर यहाँ पर एक सम संख्या है तो चार का पावर अगर कोई सम संख्या रहे तो इकाई का अंक हम लोगों का छः ही आता है। और यहाँ पर है तीन का पावर तीन, तीन का पावर अगर हम लोग तीन करेंगे तो हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा, इकाई का अंक हम लोगों का आएगा सेवन, प्लस दो का पावर दो यानी कि आएगा चार, प्लस यहाँ पर एक का पावर एक यहाँ पर आएगा वन, ठीक है। तो हम लोगों का ये सारी चीज़ें हो गई हैं। अब इसको सारा को ऐड कर देना है, क्या हो जाएगा, एक प्लस चार यानी कि पाँच, पाँच प्लस सात यानी कि बारह, इकाई का अंक दो, दो प्लस छः यानी कि आठ, आठ पाँच तेरह यानी कि इकाई का अंक तीन, तीन प्लस छः यानी कि नौ। ऑप्शन नंबर डी हम लोग का यहाँ सही हो जाएगा। इकाई का अंक हम लोग का क्या आया, इकाई का अंक हम लोग का आया नौ, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे देखिए क्या दिया गया है, गुणन पाँच का पावर इकचालीस गुना सात का पावर उनसत्तर गुना तीन का पावर संतावन में इकाई का अंक है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि पाँच का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हम लोग का हमेशा पाँच ही आता है, गुना सात का पावर यहाँ कितना दिया गया है उनहत्तर, ठीक है, सिक्सटी नाइन। सबसे पहले इसको चार से भाग दे दीजिए और बताइए कि शेषफल हम लोग का कितना आएगा। तो चार से अगर हम लोग इसको भाग देंगे तो शेषफल हम लोग का आएगा वन, ठीक है। तो सात का पावर क्या हो गया हम लोग का वन, तो सात का पावर वन करेंगे तो कितना आएगा सात, गुना तीन का पावर यहाँ दिया गया है संतावन, इस संतावन को चार से भाग दीजिए और बताइए कि शेषफल कितना है। तो इसका शेषफल हम लोगों का आएगा एक, ठीक है। इसका शेषफल भी हम लोग का क्या आया एक, तो तीन का पावर एक करेंगे तो कितना आएगा हम लोगों का तीन ही आएगा। अब इन तीनों को क्या कीजिए, गुना कर दीजिए। तो इन तीनों को गुना करने पर हम लोग का क्या आएगा शेषफल। देखिए एक चीज हम लोग जानते हैं कि अगर विषम संख्या से विषम संख्या को गुना करेंगे, ठीक है, विषम संख्या से विषम संख्या को गुना करेंगे तो हम लोग का हमेशा रिजल्ट एक विषम संख्या ही आता है, राइट।
तो यहाँ पर देखिए दो गो विषम संख्या है, राइट। और विषम संख्या को अगर हम लोग पाँच के साथ गुना करेंगे, ध्यान से सुनिए, विषम संख्या को अगर हम लोग पाँच के साथ गुना करेंगे तो इसका इकाई अंक हमेशा, इसका इकाई अंक हमेशा पाँच ही आता है। याद रखिएगा, अगर हम लोग ऑड नंबर को पाँच के साथ गुना करेंगे तो इसका इकाई अंक क्या आएगा, हमेशा पाँच आएगा। तो यहाँ पर ये देखिए, ये दो संख्याएं जो है वो विषम संख्या है, इसका रिजल्ट भी एक विषम संख्या ही आएगा। और पाँच को अगर हम लोग विषम संख्या के साथ गुना करेंगे तो इकाई का अंक हम लोग का आएगा पाँच। तो इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को गुना करने का भी जरूरत नहीं पड़ा। आगे बढ़ते हैं हम लोग next question, question number thirty one. यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, तीन का पावर पैंसठ, छः का पावर उनसाठ और सात का पावर इकहत्तर। तो देखिए सबसे पहले ये जो पैंसठ है इसको चार से भाग दे दीजिए। तो इसको चार से भाग देने पर हम लोगों का कितना शेषफल आएगा, तो हम लोगों का शेषफल आएगा एक, ठीक है। हम लोगों का शेषफल कितना आ गया, एक। तो तीन का पावर हो गया यहाँ पर वन, तो थ्री का पावर वन करेंगे तो कितना आएगा, थ्री ही आएगा। छः का पावर कुछ भी रहे तो इकाई का अंक हम लोगों का छः ही आता है, गुना सात का पावर इकहत्तर, इस इकहत्तर को चार से भाग दे दीजिए तो शेषफल कितना आएगा, शेषफल आएगा तीन। तो सात का पावर तीन करेंगे तो हम लोग का इकाई का अंक क्या आएगा, तो इकाई का अंक हम लोग का तीन ही आएगा। अब इन तीनों को क्या कीजिए, गुना कर दीजिए। देखिए किस तरह से करते हैं, तीन छः अठारह, अठारह में हम लोग इकाई का अंक क्या लिख सकते हैं, आठ, ठीक है। फिर आठ गुना तीन कितना हो जाएगा, चौबीस, यानी कि इकाई का अंक अगर देखिएगा तो कितना है, चार। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हम लोग का सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number thirty two. Thirty two में देखिए क्या दिया गया है, संख्या तेरह का पावर 2003 में इकाई का स्थान पर आएगा, ठीक है। तो तेरह का पावर 2003 नहीं करना है, यहाँ पर हम लोगों को इस तरह से समझना है कि तीन का पावर हम लोगों को 2003 करना है, ठीक है। और ये जो घात है, ये जो पावर है, इसको हम लोग चार से भाग दे देते हैं, तो इसका शेषफल हम लोग का कितना बचेगा, तो ये पांच बार में चला जाएगा बीस, ये कट गया जीरो, यहाँ से जीरो उतर जाएगा, फिर तीन, यानी कि शेषफल हम लोग का बचा तीन, ठीक है। शेषफल हम लोग का क्या बचा, तीन बचा है, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं कि थ्री का पावर थ्री, तो थ्री का पावर थ्री करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन, यानी कि इकाई का अंक हम लोग का कितना आ गया, सात। ऑप्शन नंबर ए हम लोग का यहाँ पर सही हो जाएगा सात। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग question number thirty three. Thirty three में देखिए क्या दिया गया है, two hundred seventy nine plus one hundred sixty seven into three hundred forty two का इकाई का अंक है। तो देखिए हम लोग जानते हैं कि यूनिट डिजिट बहुत ही आसान टॉपिक होता है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया है कि जितना आसान होता है उतना ही थोड़ा बहुत ट्रिकी भी होता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग बॉडमास फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, बॉडमास फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप इसे राइट साइड से सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। तो बॉडमास में हम लोग सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन का काम करेंगे, उसके बाद एडिशन का, यानी कि सबसे पहले इन दोनों को गुना कीजिए। तो सात गुना दो कितना हो जाएगा, चौदह, यानी कि इकाई का अंक क्या आया हम लोग का, चार। चार प्लस नौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह।
तेरह का अगर इकाई अंक देखिएगा तो क्या है? तीन, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हम लोगों का सही हो जाएगा, राइट। तो हमेशा ये बात को ध्यान रखिएगा कि इकाई अंक या फिर यूनिट डिजिट के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो बॉडमास का फॉर्मूला हमेशा दिमाग में बैठा कर रखिए, ठीक है। यही सबसे पहला प्रायोरिटी दीजिए कि बॉडमास के रूल से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो I hope so आपको ये सारा कैलकुलेशन समझ में आया है। अगर आपको सारा कैलकुलेशन समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। और आप अगर हमारे चैनल पर न्यू हैं तो NR CLASSES को subscribe कर लीजिए, क्योंकि विपिन सर का इंटायर मैथ बुक का हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 33 चैप्टर 2 यानी कि यूनिट डिजिट इकाई अंक का लास्ट क्वेश्चन था। पूरा चैप्टर नंबर 2 हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। अब हम लोग मिलेंगे एक न्यू वीडियो में न्यू चैप्टर के साथ। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you.